अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। ईश्वरीय ज्ञान उस विशाल समुद्र की तरह है जिसका हम जितना मनन व मंथन करते हैं उतना ही इसमें से हीरे मोती व रत्न निकलते हैं, जो आत्मा को विभिन्न प्राप्तियों से, सर्वशक्तियों से, ज्ञान से, गुणों से भरपूर कर देते हैं। परंतु यदि मनन करने की यथार्थ विधि नहीं आती तो हम इन सब खजानों से वंचित रह जाते हैं। ईश्वरीय ज्ञान का मनन मंथन करने की यथार्थ विधि को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
और सब आज हम बात करेंगे 10 जनवरी 1988 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है मनन करने की विधि तथा मनन शक्ति को बढ़ाने की युक्तियाँ। परमात्मा कहते हैं कि रत्नागर बाप ने हर एक बच्चे की बुद्धि रूपी झोली में अनेकानेक रत्न भर दिए हैं। सभी बच्चों को एक साथ एक जितने ही ज्ञान रत्न दिए हैं, लेकिन यह ज्ञान रत्न जितना स्वप्रति व अन्य आत्माओं के प्रति कार्य में लगाते हैं, उतना यह रत्न बढ़ते जाते हैं। सब ज्ञान रत्नों को बढ़ाने की ये विधि परमात्मा में बता रहे हैं, थोड़ा सा इसे विस्तार पूर्वक बताएं।
परमात्मा रत्नों की खान है, रत्नागर है। हम बच्चों को ज्ञान के अनेकानेक रत्न देते हैं। हर एक की झोली में परमात्मा ने खूब रत्न डाले हैं, लेकिन जिसने उन रत्नों को अपने कार्य में या दूसरों के कार्य में लगाया, सेवा में लगाने से वो रत्न बढ़ते हैं। स्थूल धन तो सेवा में लगाने से कम पड़ सकता है।
लेकिन ये ज्ञान रतन है जिसको हम एक भी रतन देते हैं तो हमारा मनन चलता है, चिंतन चलता है, और सामने वाली आत्मा जब उस ज्ञान रतन को धारण करती है उसके जीवन से उस खुशी दुआएं मिलती हैं। इसलिए परमात्मा कहते हैं इन रत्नों को बढ़ाने का एक साधन कि खुद के कार्य में लगाओ, खुद के जीवन में कोई रुकावटें हैं, कोई विघ्न है, उनको हटाने में इन ज्ञान रत्नों का प्रयोग करो, या दूसरी आत्माओं को ज्ञान दान दे करके, रत्नों का दान दे करके उसके जीवन में परिवर्तन ला दो, तो ये रत्न आपके बढ़ जाएंगे।
जी। परमात्मा कहते हैं कि मनन करना अर्थात जीवन में समाना, धारण करना, मनन न करना अर्थात सिर्फ बुद्धि तक धारण करना। वैसे इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
परमात्मा ने जो हमें ज्ञान रत्न दिए हैं, उन ज्ञान रत्नों को अगर हम एक एक की गहराई में जाते हैं, ये क्या है, इसकी परिभाषा क्या है, इसको हम अपने जीवन में कैसे उतार लें, इससे हमें क्या-क्या प्राप्तियां होती हैं, इस प्रकार कोई भी चीज़ को अगर विस्तार रूप देना होता है तो उसमें प्रश्न लगाए जाते हैं।
जी।
व्यर्थ को भी अगर कोई विस्तार देता है तो कहता है ये कैसे हुआ, कब हुआ, कहाँ हुआ, क्यों हुआ।
जी।
ऐसे ही परमात्मा कहते हैं ज्ञान रत्नों का भी विस्तार करना तो इस तरह से मनन करो। ये जो बाबा ने बात कही है, चाहे आत्मा की बात कही है, चाहे ड्रामा की इतनी बात कही है, चाहे कर्म की बात कही है, बहुत सारा ज्ञान का खजाना दिया है।
जी।
उस एक दो बातों को लेकर के उस पर हम मनन करें, विचार करें। ये जो स्टेज है, कर्मातीत स्टेज है, अव्यक्त स्टेज है, फरिश्ता स्टेज है, ये क्या है और इस स्टेज में पहुंचने के लिए हमें किस प्रकार पुरुषार्थ करना चाहिए, और अगर वो स्टेज हमारी बन जाएगी तो उसकी क्या निशानियां हमारे जीवन में दिखाई देंगी। इस प्रकार अगर हम उसके मनन चिंतन में जाते हैं, उसकी गहराई में जाते हैं, तो उसका हम स्वरूप भी बन जाते हैं और उसके द्वारा जो प्राप्तियां होनी चाहिए वो भी हमें सब प्राप्त होने लगती हैं।
परमात्मा आगे कहते हैं कि जैसे कोई भी स्थूल खजाने को सिर्फ तिजोरी में व लॉकर में रख लो और समय प्रमाण व सदा काम में नहीं लगाओ तो वह खुशी की प्राप्ति नहीं होती है। सिर्फ दिल का दिलासा रहता है कि हमारे पास है, न बढ़ेगा न अनुभूति होगी। ऐसे ज्ञान रत्न अगर सिर्फ बुद्धि में धारण किया, याद रखा, मुख से वर्णन किया, पॉइंट बहुत अच्छी है, तो थोड़े समय के लिए अच्छी पॉइंट का अच्छा नशा रहता है, लेकिन जीवन में हर कर्म में उस ज्ञान रत्नों को लाना है, क्योंकि ज्ञान रत्न भी है, ज्ञान रोशनी भी है, ज्ञान शक्ति भी है।
इसलिए अगर इसी विधि से कर्म में नहीं लाया तो बढ़ता नहीं है व अनुभूति नहीं होती है।
इसलिए ज्ञान रत्नों की अनुभूति हो, वो हमें लगे कि इससे हमें ये प्राप्ति है, ये फ़ायदा है। कईयों के पास ज्ञान की बहुत अच्छी अच्छी पॉइंट्स रहती हैं और दूसरों को भी बहुत जल्दी उस पर कन्विंस भी कर लेते हैं, क्योंकि उनके बुद्धि में ज्ञान रतन है, मनन अच्छा है, बुद्धि विशाल है, तो ज्ञान रतन तो है लेकिन उसके अनुभव में नहीं गए, उसको स्वरूप में नहीं लाया। इसलिए कोई भी विघ्न आएगा, कोई भी बात आएगी तो उलझ जाएंगे, मूंझेंगे, क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। लेकिन जिसने उसका मनन चिंतन किया, यहाँ परमात्मा बहुत अच्छा मिसाल दे करके बताते हैं। मान लो आपके पास बहुत धन है, खूब कमाया है और आपने उसको लाकर में तिजोरी के अंदर रख दिया, देख करके खुशी तो होती मेरे पास बहुत धन है, मैं धनवान हूँ।
हम्म। हम्म।
लेकिन जब समय आ रहा है उसको हम प्रयोग नहीं कर रहे हैं, यूज नहीं कर रहे हैं, तो वो धन होते हुए भी न बढ़ेगा और न काम में आएगा, न अपने काम में आएगा, न दूसरों के काम में आएगा। इसलिए परमात्मा कहते हैं ज्ञान धन तो आपने अपने बुद्धि में इकट्ठा किया है और जब समय आता है तो उसका वर्णन भी कर लेते हो, लेकिन उसका अनुभव करके देखो, उसको स्वरूप में ला करके देखो कि अगर मान लो ऐसी कोई परिस्थिति, ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है तो ये ज्ञान की पॉइंट, जैसे आज ड्रामा की पॉइंट है। वर्तमान समय अनेक प्रकार की विकट परिस्थितियां सामने आ रही हैं। ये ज्ञान की ये पॉइंट ड्रामा की कि ड्रामा कल्याणकारी है, ड्रामा एक्यूरेट बना हुआ है, ड्रामा में हर सीन कोई न कोई रहस्य से भरी हुई है। ये जब ज्ञान हमारी बुद्धि में है और अगर अगर इसका हमने अच्छी तरह से मनन किया है, चिंतन किया है, तो कोई भी बात देखेंगे फुल स्टॉप लगा सकेंगे, उलझेंगे नहीं, क्यों हुआ, कैसे हुआ, ऐसे हो गया, इसके कारण ऐसे हो गया।
जी।
खुद को भी खुशी में नहीं रख सकते और दूसरों को भी दोष देते रहेंगे, उसकी कमियां वर्णन करते रहेंगे। परमात्मा कहता है धन तो है तुम्हारे पास, लेकिन उसको तुमने अनुभव में नहीं लाया, स्वरूप में नहीं लाया, इसलिए खुशी का अनुभव, शक्ति का अनुभव न खुद कर पाते हैं न दूसरों को उससे प्राप्ति करा सकते हैं।
जी।
दूसरी बात परमात्मा कह रहे हैं कि ज्ञान एक तरफ धन है, दूसरी तरफ रोशनी है, लाइट है। जैसे कोई के पास अगर रोशनी होती है, टॉर्च होती है, लाइट होती है, तो कहीं ठोकर नहीं लगती उसको। कोई भी जानवर, कोई भी पशु पक्षी उस पर वार नहीं कर सकते, उसके पास लाइट है।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं जिसके पास ज्ञान की लाइट, रोशनी है, उसको कहीं भी ठोकर नहीं लगती, वो अंधकार का अनुभव नहीं करता है। ज्ञान धन है इसलिए शक्तिशाली है। तो परमात्मा तीसरी बात कह रहे हैं, ज्ञान रोशनी है, ज्ञान धन है, ज्ञान शक्ति है। क्योंकि जिसके पास ज्ञान की शक्ति है, शक्ति इसलिए कह रहे हैं कि वो शस्त्र की तरह हमें साथ देती है।
जी।
कोई भी बात आ जाती है तो उसका हम सामना कर सकते हैं, उस बात को हम सहन कर सकते हैं, उसको हम सहज पार कर सकते हैं, क्योंकि ज्ञान है, वो रोशनी है।
बिल्कुल।
तो एक तरफ रोशनी है, दूसरी तरफ शक्ति है, तीसरी तरफ वो धन है। जिसके पास ज्ञान धन है वो हमेशा माला माल है, धनवान है और दूसरों को भी वो मदद कर सकता है।
परमात्मा कहते हैं कि ज्ञान रत्न सबके पास है।
क्योंकि अधिकारी हो, लेकिन भरपूर रहने में नंबरवार हो। मूल कारण सुनाया, मनन शक्ति की कमी। मनन शक्ति बाप के खजाने को अपना खजाना अनुभव कराने का आधार है। जैसे स्थूल भोजन हजम होने से खून बन जाता है, क्योंकि भोजन अलग है, उसको जब हजम कर लेते हो तो वह खून के रूप में अपना बन जाता है। ऐसे मनन शक्ति से बाप का खजाना सो मेरा खजाना, यह अपना अधिकार, अपना खजाना अनुभव होता है। सब इस उपलब्धि को स्पष्ट करें।
तो परमात्मा ने ज्ञान धन हम सबको खूब दिया है और हम सब जानते हैं परमात्मा ज्ञान के सागर हैं। ज्ञान सागर के द्वारा जो हमें ज्ञान रतन मिल रहे हैं, ज्ञान धन मिल रहा है, अगर हम इसको मनन करते हैं, चिंतन करते हैं, कार्य में लगाते हैं, तो वो हमारे लिए शक्ति का स्वरूप बन जाता है। जैसे भोजन हमने खा लिया लेकिन उसको हजम किया तो खून का रूप बना, शक्ति बन गई। ऐसे ही परमात्मा कहते हैं ज्ञान का मनन किया, चिंतन किया, कार्य में लगाया तो ये आपके लिए शक्तिशाली भोजन बन जाता है। और इस भोजन के आधार से, इस शक्ति के आधार से कैसी भी प्रकार की बीमारी हो, कोई रुकावट हो, उसको आप सहज पार कर सकते हो।
जी।
इसलिए ज्ञान भोजन के रीति से इसको हजम करना, मनन करना सीखो, उसको अपना बना लो। जो परमात्मा का है वो मेरा बन जाए, वो तभी बनेगा जब उस पर हम विचार करेंगे, उसका मनन करने करेंगे, उसको हम प्रयोग में लाएंगे।
परमात्मा इसलिए कहते हैं कि अपनी घोट तो नशा चढ़े, अर्थात बाप के खजाने को मनन शक्ति से कार्य में लगाकर प्राप्तियों की अनुभूति करो तो नशा चढ़े। सुनने के समय नशा रहता है लेकिन सदा क्यों नहीं रहता? इसका कारण है कि सदा मनन शक्ति से अपना नहीं बनाया है।
एक कहावत है, कहते हैं अपनी घोट तो नशा चढ़े, दूसरा कोई घोट घोट करके किसी को पिलाता है तो नशा नहीं चढ़ता है।
जी। हम्म।
जब हम अपना मनन करते हैं, अपना चिंतन करते हैं और उसको हम नशे में लाते हैं तो हमको नशा चढ़ जाता है। इसलिए परमात्मा हम सबको कह रहे हैं कि जो परमात्मा के द्वारा आप बच्चों को ज्ञान रतन मिल रहे हैं, इसका मनन करके, चिंतन करके, घोट घोट करके इसकी क्या गहराई है, इससे क्या प्राप्ति होने वाली है, इससे दूसरों को क्या लाभ होगा, अगर इस तरह से उस पर हम मनन चिंतन करते हैं, स्थायी नशे में रह सकते हैं। नहीं तो जब सुनते हैं बाबा ने बहुत अच्छी बात सुनाई, आज बहुत अच्छी मुरली चली, आज बहुत अच्छा क्लास हुआ, लेकिन उसके बाद वहीं का वहीं रह गया, उसको हमने अपना नहीं बनाया, उस पर मनन नहीं किया, उस पर चिंतन नहीं किया, वो दूसरों के आगे हम वर्णन नहीं किया, तो हम उसको हजम नहीं कर पाते। इसलिए परमात्मा कहते हैं वो शक्ति नहीं बनता क्योंकि वो अपने तक आपने सीमित कर लिया।
परमात्मा आगे बताते हैं कि मनन शक्ति अर्थात सागर के तले में जाकर अन्तर्मुखी बन हर ज्ञान रत्न की गुह्यता में जाना।
सिर्फ रिपीट नहीं करना है, लेकिन हर एक पॉइंट का राज क्या है और हर पॉइंट को किस समय किस विधि से कार्य में लगाना है और हर पॉइंट को अन्य आत्माओं के प्रति सेवा में किस विधि से कार्य में लगाना है, यह चारों ही बातें हर एक पॉइंट को सुनकर मनन करो। तो मनन करने की इस विधि को स्पष्ट करें।
बहुत सुंदर विधि परमात्मा सुना रहे हैं कि जब भी भी कोई बात सुनते हो तो अन्तर्मुखी बन जाओ, अंदर चले जाओ, उसकी गहराई क्या है, उसके द्वारा क्या प्राप्ति है, उसके द्वारा हम कैसे यूज करेंगे तो हमको शक्ति देगी, उसे कैसे हमें क्या क्या फायदे होंगे। बहुत सारी बातें उस पर हम जितनी गुह्यता में जाते हैं, महीनता में जाते हैं, उतना उसके द्वारा हमें लाभ मिलता है, प्राप्तियां होती हैं।
जी।
तो परमात्मा हम सबको ये बहुत अच्छी विधि बता रहे हैं। ऐसे नहीं सुन लिया, दूसरों को सुना दिया, उसी समय वर्णन कर लिया, भूल गया।
हम्म।
लेकिन जिसने एकांत में जा कर के अंतर्मुखी बन कर के एक एक बात को बहुत गहराई से विचार किया, चिंतन किया, वो उसके स्वरूप में आ गया, वो अंदर समाता गया।
जी।
और फिर जब कोई परिस्थिति आएगी तो वही बात याद आएगी और उसको सहज वो पार कर लेगा, क्योंकि उसके पास वो जमा खजाना है।
बिल्कुल।
अगर जमा किया हुआ है और समय पर कोई बात आएगी तो फटाफट उसको पता चलेगा ये करने से ये हो जाएगा, क्योंकि उसने अंदर अंदर खूब गहराई से उसको समझा है।
जी।
तो कोई भी बातें जो भी हम ज्ञान सुन रहे हैं, इतनी अच्छी अच्छी ज्ञान की वरदानों की पॉइंट्स हमको मिल रही हैं, उनकी गहराई में जाएं और उसके लिए मन को बिल्कुल शांत करके एकांत में जा कर के अंतर्मुखी बन करके उस पर विचार करें, तब उसकी गुह्यता का, उसके राज का पता चलता है।
जी। बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि साथ साथ मनन करते प्रैक्टिकल में उस राज के रस में चले जाओ, नशे की अनुभूति में आओ, माया के भिन्न भिन्न विघ्नों के समय व प्रकृति के भिन्न भिन्न परिस्थितियों के समय काम में लगाकर देखो कि जो मैंने मनन किया कि इस परिस्थिति के प्रमाण व विघ्न के प्रमाण यह ज्ञान रत्न मायाजीत बना सकते व बनाने वाला है, वह प्रैक्टिकल हुआ, अर्थात मायाजीत बने।
कई प्रकार की ऐसी बातें परमात्मा समय पर समय सिखाते हैं।
जी।
जैसे कहते हैं जब कोई बीमारी है, कोई दर्द है, बच्चे अशरीरी बनने का इंजेक्शन लगा दो, दर्द समाप्त हो जाएगा।
हम्म।
अब एक बात बाबा ने हमें सुनाई है और बहुत गहरी बात है, लेकिन इस पर क्या हमने मनन किया? क्या हम एक सेकंड में अशरीरी स्थिति में स्थित हो सकते हैं? अब इसके लिए सिर्फ मनन करना, उसकी पॉइंट्स नहीं निकालना, लेकिन उसकी गहराई में जाकर के उसका अनुभव करना कि अगर कोई ऐसी बातें आती हैं, मान लो कोई आज मन को डिस्टर्ब करने वाली सीन सामने आती है, कोई मेरा अपमान कर देता है, कोई मेरी बात को कट कर देता है, कोई मेरी बात को नहीं सुनता है, यही सब संगठन में होती हैं, यही बातें माया बन करके हमारे सामने आती हैं।
हम्म। जी।
या माया आती है या प्रकृति के पेपर, शरीर के पेपर हैं, या पांच तत्वों के द्वारा कोई पेपर आते हैं। इन सब पेपर्स में पास होने के लिए बाबा ने समय पर समय ज्ञान की अनेकानेक पॉइंट्स बताई हैं।
बिल्कुल।
हर एक के पास हैं। दूसरे के आगे अगर वो पेपर आता है तो उसको भी कन्विंस करके बताता है ये करो तो पार हो जाओगे।
हम्म।
लेकिन जब खुद के सामने आता है तो क्या हमने उसको अपना ऐसा स्वरूप बनाया है कि वो पेपर आए और मैं उसको पार कर लूँ? तो परमात्मा कहता है जिसने उसका अभ्यास पहले से किया है, मनन किया है, चिंतन किया है, उसका स्वरूप बन करके रहता है, फिर वो बात आती है, माया की ये बात आई, इसने कहा है, बाबा ने कहा है, हम इससे पार हो जाएंगे।
जी। हम्म।
इसने मेरा अपमान किया है, परमात्मा ने मुझे बहुत मान दिया है। उसने कहा बच्चे मैंने तुमको बहुत कुछ दिया है, तुम कोई के मान शान की परवाह नहीं करो।
जी। हम्म।
अब ये अगर जिसने चिंतन कर लिया है, कोई अपमान करेगा, कहेगा कोई बात नहीं, इसको कर लेने दो, इसकी बात इसके तक रही, मैं स्वीकार नहीं करता।
जी।
स्थिति डगमग नहीं होगी। परमात्मा जो हमें पढ़ा रहे हैं उसके पीछे एक लक्ष्य है कि मेरे बच्चों की स्थिति हर परिस्थिति में एक रस समान रहे।
हम्म।
परिस्थितियां तो आती हैं और आएंगी, लेकिन स्थिति डगमग न हो।
बिल्कुल।
स्थिति को मजबूत करना, उसको पार कर सकना परिस्थिति को, उसके लिए चाहिए अच्छा ज्ञान का चिंतन।
हम्म।
जिसने उसकी गहराई को समझा है, स्वरूप बना है, वो परिस्थिति को सहज पार कर लेता है।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि एक एक ज्ञान रत्न अति अमूल्य है। ज्ञान रत्न व ज्ञान की शक्ति के आगे परिस्थिति व विघ्न ठहर नहीं सकते। लेकिन अगर विजय नहीं होती है तो समझो यूज़ करने की विधि नहीं आती है। दूसरी बात, मनन शक्ति का अभ्यास सदा न करने से समय पर बिना अभ्यास के अचानक काम में लगाने का प्रयत्न करते हो, इसलिए धोखा खा लेते हो। यह अलबेलापन आ जाता है। ज्ञान तो बुद्धि में है ही, समय पर काम में लगा लेंगे, लेकिन सदा का अभ्यास, बहुत काल का अभ्यास चाहिए, नहीं तो उस समय सोचने वाले को क्या टाइटल देंगे? कुंभकर्ण। बस अब इन दोनों खामियों को थोड़ा स्पष्ट करें।
परमात्मा हम सबको कह रहे हैं, कोई योद्धा युद्ध के मैदान पर जाता है, उसके पास शस्त्र हैं, वो जानता है मेरे पास सब प्रकार के शस्त्र हैं और मैं विजयी बन जाऊंगा।
जी।
लेकिन जब युद्ध के मैदान में जाता है तो शस्त्र चलाने की उसको विधि नहीं आती, किस तरह से चलाना चाहिए, है सब कुछ लेकिन विधि नहीं सीखी है और साथ साथ उसने चलाने का अभ्यास नहीं किया है।
हम्म। बिल्कुल।
तो परमात्मा हम सबको कह रहे हैं आपके पास ज्ञान रतन है और जानते हो कि माया इस रूप में आएगी, लेकिन आपने पहले से उन शस्त्रों को प्रयोग करने सीखा नहीं कैसे करना चाहिए।
और उसका अभ्यास नहीं किया है, तो जब कोई बात आ जाती है, जब माया किसी रूप में वार करती है, उस समय याद तो है मेरे पास ये शस्त्र है, लेकिन यूज करने लगते हो तो फेल हो जाते, विजय नहीं मिलती, हार हो जाती है।
हम्म।
इसलिए परमात्मा कहता है पहले से ही इसका मनन करके, चिंतन करके कि माया का अगर ये रूप मेरे सामने आए, मान लो किसी के सामने आया बेचारा हार गया, उसको हमने देख लिया है कि ये हार गया, इतना ज्ञानी, इतना योगी, दूसरों को इतना सिखाने वाला आज वशीभूत हो गया, अब वो अधीन हो गया, तो उसको देख करके कम से कम ये विधि तो सीख सकते हैं कि अगर इस समय ये बात यूज की जाती तो ये बच सकता था।
हम्म। बिल्कुल।
तो हम उस आधार से विधि को सामने लाएं और साथ-साथ अभ्यास करके देखें, मान लो ये बात मेरे सामने आती तो मैं कैसे इसको पार करता, कितनी धैर्यता से, कितना सरलता से इस बात को मैं पार कर सकता हूँ।
जी।
तो जिसने अभ्यास किया है, जिसने विधि को अपना करके रखा है, तो माया से या प्रकृति से कोई भी पेपर आएगा उसको फट से याद आएगा कि इस विधि से हम इस बात को जीत सकते हैं।
बिल्कुल। परमात्मा की कहते हैं कि चलते फिरते हर कर्म करते, चाहे स्थूल कर्म करते हो चाहे सेवा का कर्म करते हो, लेकिन सारा दिन मनन चलता रहे, चाहे बिजनेस करते हो व दफ्तर का काम करते हो, चाहे सेवा केंद्र में सेवा करते हो, लेकिन जिस समय भी बुद्धि थोड़ा फ्री हो तो अपने मनन शक्ति के अभ्यास को बार-बार दौड़ाओ।
बहुत अच्छी विधि है, क्योंकि कई बार कहते हैं मैं बहुत बिजी हूँ, तो परमात्मा कहता है जब भी फ्री, बुद्धि फ्री नहीं होनी चाहिए। जब बुद्धि आपकी उस सेवा से, उस कार्य से, चाहे बिजनेस है, चाहे कोई घर का काम है या ऑफिस का काम है, कुछ भी कर रहे हो, लेकिन कभी-कभी बुद्धि फ्री होती है।
जी।
तो जब फ्री बुद्धि है तो इधर-उधर की बातें सोचने की बजाय, कईयों की आदत होती है संसार समाचार सुनने की, इधर-उधर बातें करने की, परमात्मा कहता है नहीं, जब आप कार्य व्यवहार से फ्री हो उस समय बाबा की कोई एक अच्छे ज्ञान की पॉइंट्स, उसकी गहराई में जाओ, उसका मनन करो, उसका चिंतन करो, बुद्धि को उसमें लगा लो, फिर कार्य में लग जाओ।
हम्म।
तो ऐसे नहीं मुझे समय मिले तो मैं मनन चिंतन करूं, परमात्मा कहता है आप चलते फिरते कर्म करते कुछ भी करते, जब बुद्धि देखते हो शांत है फ्री है, तो उस समय ज्ञान की बात लाओ, स्मृति में लाओ, फिर उस पर विचार करो, उसको कैसे प्रयोग करें, उसके अंदर अंदर पॉइंट्स इकट्ठे कर लो, फिर कभी बात आएगी तो समय पर शस्त्र यूज कर सकेंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। परमात्मा आगे कहते हैं कि अगर एकांत का समय मिलता है तो बहुत अच्छा है, और महीनता में जाएं, हर पॉइंट के स्पष्टीकरण में जाओ, विस्तार में लाओ तो बहुत मज़ा आएगा। लेकिन पहले पॉइंट के नशे की स्थिति में स्थित होकर के करना, फिर बोर नहीं होंगे। नहीं तो सिर्फ रिपीट कर लेते हैं, फिर कहते यह तो हो गया, अब क्या करें? क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि हम रिपीट करते रहते हैं पॉइंट कि बाबा ने आज क्या कहा क्या कहा, परंतु उसकी गहराई में नहीं जाते।
ये बहुत अच्छी विधि भी है और कई लोग इसको इस तरह से अपनाते हैं। मान लो कोई बाबा ने बहुत अच्छी बात कही, हमको लगी बहुत अच्छी है, मनन भी किया, चिंतन भी किया, लेकिन अगर हम उसको उसी समय डायरी पर लिख लें, जो हमारा विचार चला, जो हमको लगा कि इसके द्वारा ये गहराई है, हमारे चिंतन में तो आ गया।
जी। हम्म।
लेकिन कई बार क्या होता है कि वो बात उसी समय तो बहुत अच्छी लगी, उस पर हमने विचार किया, उसकी गहराई में गए, बहुत नशा भी चढ़ा, लेकिन थोड़ी देर के बाद कोई दूसरी बात आई तो वो बात वहीं रह गई, दूसरी बात चिंतन में आ गई।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं एक अच्छी विधि है, अगर मान लो आपका अच्छा चिंतन चल गया कोई बात का, तो अपनी डायरी में लिख लो।
हम्म।
अगर कभी भूल जाते हैं तो डायरी उठा करके देख लो, आपको मदद करेगी। तो पॉइंट्स अगर स्मृति में रहती हैं और उसका आपने गहराई से अभ्यास कर लिया है तो कैसी भी बातें आएंगी उनको आप सहज पार कर सकते हो।
परमात्मा कहते कि जैसे कई स्वदर्शन चक्र चलाने में हंसाते हैं ना, चक्र क्या चलाएं, पाँच मिनट में चक्र पूरा हो जाता है। स्थिति का अनुभव करने नहीं आता है तो सिर्फ रिपीट कर लेते हैं। सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग, इतने जन्म, इतनी आयु, इतना समय है, बस पूरा हो गया। लेकिन स्वदर्शन चक्रधारी बनना अर्थात नॉलेजफुल, पावरफुल स्थिति का अनुभव करना।
क्योंकि अगर हम स्वदर्शन चक्र कहते हैं और परमात्मा कहते हैं स्वदर्शन चक्र घुमाने से माया का गला कट जाता है, तो केवल ऐसा ही सोचना है क्या कि मैं सतयुग में आठ जन्म लिया, त्रेता में बारह जन्म लिया और ऐसे वहाँ की प्रकृति थी, ऐसे ऐसे पाँच मिनट सोच करके चिंतन करके हम पूरे चक्र को घुमा लेते हैं।
हम्म।
इससे कोई माया का गला नहीं कटता है। हम उस स्वरूप का, अपने आदि स्वरूप का अनुभव करें कि मैं आत्मा जब सतयुग में थी कितनी पवित्र थी, कोई अशुद्ध विचार नहीं चलते थे, हर प्रकृति सतो प्रधान थी, किसी के प्रति ईर्ष्या नहीं, द्वेष नहीं, सर्व प्राप्तियों से संपन्न, संतुष्ट, भरपूर आत्मा है। तो जब हमने सतयुग का चिंतन किया तो केवल जन्म और उस स्थान का नहीं किया, लेकिन उसका स्वरूप हम वर्तमान में बन के उसके स्वरूप में आ गए कि हम देवता थे और हम फिर से बनने वाले हैं। ऐसे द्वापर युग में आए तो हमारे पूज्य स्वरूप में हमारे मंदिर बनेंगे, भक्तों की मनोकामनाएं पूरी होंगी, हमारी वो बहुत परफेक्ट स्टेज होगी, हमारी मूर्तियों से लोगों के सब आशाएं पूरी होंगी। उस स्वरूप का चिंतन करें, स्वदर्शन करें, लेकिन दर्शन करते करते उस स्वरूप में स्थित हो जाएं, तब माया का गला कटेगा।
ऐसा आज हमने बहुत ही गहराई से समझा कि कैसे हम भिन्न भिन्न विधियों से ईश्वरीय ज्ञान का मनन, चिंतन, मंथन कर सकते हैं। बस अब स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि हमें चलते फिरते प्रत्येक कर्म करते ईश्वरीय ज्ञान का मनन कर उसे जीवन में पूर्ण रीति धारण करना और कराना है, केवल बुद्धि तक सीमित नहीं रखना है। परमात्मा ने कहा कि मनन शक्ति के द्वारा हम परमात्मा सर्व खजानों को अपना खजाना अनुभव कर सकते हैं। परमात्मा ने कहा कि मनन शक्ति अर्थात सागर के तले में जाकर अन्तर्मुखी बनकर ज्ञान के प्रत्येक रत्न को गुह्यता से समझना। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार। ज्ञान का मूल्य, ज्ञान रत्न भी है, रोशनी भी है, शक्ति भी है, ज्ञान पढ़ाई भी है, ज्ञान लड़ाई के श्रेष्ठ शस्त्र भी हैं। इनको मनन कर जीवन में धारण करना है। मनन शक्ति अर्थात अन्तर्मुखी बन हर रत्न की गुह्यता में जाना, हर पॉइंट का राज क्या है और किस समय किस विधि से कार्य में लगाना है। मनन शक्ति का अभ्यास मायाजीत और व्यर्थ संकल्पों से मुक्त कर देता है। व्यर्थ नहीं चला लेकिन समर्थ संकल्प, स्थिति और शक्तिशाली याद रही, अगर नहीं तो साधारण संकल्प कहेंगे।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratna at godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।